पूरा अरब देश gaza पर हमले में israel के साथ है। नेतन्याहू के इस इल्जाम के बाद सऊदी अरब में खलबली मच गई है। टीवी चैनल को दिए एक इंटरव्यू में दो दिन पहले नेतन्याहू ने पूरे अरब ममालिक पर बड़ा खुलासा करते हुए कहा था कि पीछे से पूरा अरब हमास को मिटाने में हमारे साथ है और जाहिरी तौर पर मजम्मत कर रहा है। अब खुद सऊदी के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने अपने यहाँ gaza में हो रहे हमले को रोकने के लिए एक मुलाकात मुनक्किद की। नेतन्याहू के बड़े खुलासे के बाद पूरा अरब देश सकते में है कि कैसे israel खुलेआम पूरे अरब खित्ते को अपना साथ देने का खुलासा कर रहा है। इसके बाद Saudi crown prince Mohammed bin Salman ने खुद मीटिंग बुलाकर अब gaza में हमले को रोकने के लिए मीटिंग करना शुरू कर दी है। बता दें कि रमजान के मुकद्दस माह में भी israel के जालिमाना कार्रवाई gaza पर जारी है। जुनूबी gaza के रफा में जंग से पनाह लिए हुए फिलिस्तीनी डर और खौफ में जी रहे हैं। ये लोग पूरी दुनिया से मदद की गुहार लगा रहे हैं, खुसूसी तौर पर अरब मुल्कों से, लेकिन अरब ममालिक मजम्मत और मीटिंग करने के अलावा कुछ नहीं कर रहे हैं। गुज़िश्ता रोज सऊदी अरब के कैबिनेट की एक मीटिंग मुनक्किद हुई, जिसमें gaza में israel की कार्रवाई को रोकने की जरूरत को जोर देते हुए दोहराया गया। न्यूज वेबसाइट अरब news के मुताबिक सऊदी के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान की सदारत में एक हफ्तावार कैबिनेट मीटिंग में वुज़रा ने उन्नीस सौ सड़सठ की सरहदों पर फिलिस्तीनी रियासत के कयाम के लिए एक काबिल एतमाद रास्ते के जरिए फिलिस्तीनियों के तहफ़्फ़ुज़ के हुकूक पर जोर दिया। इसके अलावा gaza में मुसलसल जारी इजरायली कार्रवाई को रोकने की जरूरत पर भी गौर किया गया। दरअसल इस तरह की मीटिंग सिर्फ एक दिखावा है। असल में तो अरब ममालिक को gaza के दर्द का कोई अंदाजा ही नहीं है। इस तरह की मीटिंग के कोई मायने नहीं है, जिसमें आए रोज सिर्फ आपस में ही बातचीत करके बस मजम्मत कर ली जाती है, लेकिन हकीकत में israel को रोकने के लिए कोई सख्त कदम उठाने के फैसले नहीं लिए जाते। जिन फिलिस्तीनी लोगों के लिए ये मीटिंग की जाती है, उनके सपोर्ट के लिए किसी भी तरह का कोई कदम नहीं उठाया जाता, सिर्फ हवाई बातें ही की जाती हैं। ये अरब ममालिक एक तरफ अपने जिन आलीशान होटलों में आराम से बैठकर मीटिंग्स करते हैं और फिर भी कोई हल नहीं निकाल पाते। इनको अंदाजा भी नहीं है कि फिलिस्तीनी लोग इतने महीनों से बिना छत, खाने पानी के कैसे जिंदगी जीने की जद्दोजहद में लगे हैं। gaza के जुनूब में वाक़ रफा में जिंदगी इंतहाई तकलीफ में गुजर रही है। भूख प्यास की शिद्दत से बेहाल मासूम बच्चे खाने पानी के लिए बुरी तरह तरस रहे हैं। खाने पानी की किल्लत ने मासूम बच्चों के चेहरों से मुस्कुराहट छीन ली है। रमजान के महीने के आगाज के साथ ही आप और हम तो अब जाकर रोजे रख रहे हैं, लेकिन फिलिस्तीनी आवाम तो कई महीनों से फाके बर्दाश्त कर रही है। लोग आसमान को बड़ी उम्मीद की नजरों से देखते हैं कि कहीं से कोई इमदादी जहाज आए और उनको कुछ खाना नसीब हो। बाजारों में वो रौनक नहीं जो हुआ करती थी। बाजारों में खाने पीने का जो सामान मौजूद दिख रहा है वो जरासीम से भरपूर है, जिसके खाने से पेट की बीमारियां हो सकती हैं।
israel ने दो मिलियन से ज्यादा फिलिस्तीनी लोगों को ना के बराबर खाना पानी के साथ एक हिस्से में रहने को मजबूर कर दिया है। माह रमजान में भी इजरायली हुकूमत ने gaza में इमदाद को दाखिल होने के लिए कोई इजाजत नहीं दी है, जिससे माह रमजान में लोगों के दर्द और ज्यादा छलक उठे हैं। रफा में बॉर्डर के करीब फिलिस्तीनी लोग इंतहाई डर और खौफ के माहौल में जी रहे हैं। लोग आर्जी टेंट बनाकर अपने लिए छत तैयार कर रहे हैं। इनका कहना है कि इनके लिए कोई भी सेफ जोन नहीं बचा है। इजरायली मिसाइल कहां से आकर इन पर गिर जाए, इन्हें भी नहीं मालूम।
मुल्क में सीएए लागू होने के बाद मुस्लिम बिरादरी में फैले शक को लेकर बीते मंगल को वजारत दाखिला ने एक बयान जारी किया है। आपको बता दें कि वजारत दाखिला ने साफ किया है कि सीएए से किसी भी हिंदुस्तानी की शहरियत नहीं जाने वाली है। इसके साथ ही वजारत दाखिला ने सीएए के सिलसिले में मुसलमानों और तलबा के एक ग्रुप के डर को दूर करने की कोशिश करते हुए ये वाज़ेह कर दिया है कि इस एक्ट के बाद किसी भी हिंदुस्तानी शहरी को अपनी शहरियत साबित करने के लिए कोई दस्तावेज पेश करने के लिए नहीं कहा जाएगा। वजारत दाखिला ने अपने बयान में कहा, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश में अकलियतों पर जुल्म की वजह से दुनिया भर में ISLAM का नाम बुरी तरह से बदनाम हो गया है। ताहम ISLAM अमन का मजहब है जो कभी भी मजहब की बिना पर नफरत या फसाद का पैगाम नहीं देता है। इसके साथ ही इस कानून की जरूरत बताते हुए वजारत दाखिला ने कहा कि bharat का अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश के साथ मुहाजिरीन को इन मुल्कों में वापस भेजने के लिए कोई समझौता नहीं हुआ है। मरकज के जरिए सीएए लागू करने के बाद दिल्ली के जामिया मिलिया इस्लामिया में तलबा ने एहतजाज शुरू कर दिया है। आपको बता दें कि एहतजाज को देखते हुए दिल्ली पुलिस और पैरामिलिट्री के सैकड़ों जवानों को कैंपस में तैनात कर दिया गया है। ताहम इदारे के वीसी ने तलबा के एहतजाज को कैंपस के अंदर इजाजत देने से इनकार कर दिया है। सीएए के मुल्क में नाफिज होते ही बड़ी तादाद में लोग इसका एहतजाज कर रहे हैं। जामिया मिलिया इस्लामिया में कई स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन ने सीएए के खिलाफ मोर्चे खोल दिए हैं। मंगल को मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन और एनएसयूआई से जुड़े तलबा ने modi हुकूमत और दिल्ली पुलिस के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। जामिया मिलिया इस्लामिया साल 2019 में भी सीएए को लेकर एहतजाज के दौरान सुर्खियों में रहा था। उस वक्त एहतजाज कर रहे तलबा पर मुस्लिम ने जमकर डंडे बरसाए थे। यहाँ तक कि पुलिस ने कैंपस में बिना इजाजत घुसकर तलबा की पिटाई की थी। इसके अलावा इदारे के कई तलबा पर मुकदमे भी दर्ज किए गए थे। एनएसयूआई से जुड़े एक तलबा ने बताया कि सीएए गैर आईनी है क्योंकि इसमें मुस्लिमों को बाहर रखा गया है। हमारा एहतजाज हुकूमत के खिलाफ और हम चाहते हैं कि इस काले कानून को वापस लिया जाए। मरकजी हुकूमत की तरफ से सीएए को लागू किए जाने के बाद से मुल्क में सियासी घमासान छिड़ गया है। पूरा अपोजिशन इत्तेहाद india सीएए के खिलाफ एकजुट होकर बयानबाजी कर रहा है। इसी सिमत में दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने सीएए को लेकर मरकज की bjp हुकूमत पर निशाना साधा है। क्या कुछ कहा उन्होंने, आइए आपको सुनवाते हैं।
bjp की केंद्र सरकार से हमारे बच्चों को रोजगार दिए नहीं जा रहे, पाकिस्तान से लोगों को लाके उनके बच्चों को रोजगार देना चाहते हैं।
हमारे लोगों के पास तो घर नहीं है, bharat के तो ढेरों लोग बेघर हैं, लेकिन bjp वाले पाकिस्तान से लोगों को लाके उन्हें bharat में बसाना चाहते हैं, उनको घर देना चाहते हैं। हमारे रोजगार उनके बच्चों को देना चाहते हैं, हमारे हक के घर उनमें पाकिस्तानियों को बसाना चाहते हैं। bharat सरकार का जो सरकारी पैसा हमारे परिवार और देश के विकास पे खर्च होना चाहिए, वो पैसा पाकिस्तानियों को bharat में बसाने पे खर्च किया जाएगा।
एआईएमआईएम चीफ असदुद्दीन ओवैसी ने सीएए को आइन के खिलाफ बताकर सुप्रीम कोर्ट का रुख करने की बात कही है। ओवैसी ने कहा कि मजहब की बिना पर कोई कानून नहीं बनाया जा सकता और इस पर सुप्रीम कोर्ट के कई फैसले भी हैं। सीएए के नाफिज होने के बाद कई इदारे और लोग सुप्रीम कोर्ट का रुख कर चुके हैं। एआईएमआईएम के सरबराह ओवैसी भी कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकते हैं। ओवैसी ने कहा कि हुकूमत के पास कानून बनाने की ताकत है और हुकूमत ने सीएए कानून बना भी दिया। मुसलमानों को मजहब की वजह से जानबूझकर टारगेट किया जा रहा है, लेकिन हम नाउम्मीद नहीं होंगे और सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। उन्होंने आगे बताया कि सीएए को एनपीआर और एनआरसी से जोड़कर देखना चाहिए। ओवैसी ही नहीं, कई अपोजिशन लीडरान ने भी सीएए की जमकर मजम्मत की है। तमिलनाडु और बंगाल के वजीर आला तो पहले ही इसे सूबे में लागू नहीं करने को लेकर बयान जारी कर चुकी है। वहीं सीएए लागू होने के बाद सुप्रीम कोर्ट में कानून को गैर आईनी बताकर कई अर्जियां दाखिल की गई हैं। बता दें कि लोकसभा इंतखाबात की तारीखों के ऐलान से पहले एआईएमआईएम के चीफ असदुद्दीन ओवैसी ने बड़ा ऐलान किया है। ओवैसी ने बिहार की ग्यारह सीटों पर अपनी पार्टी के उम्मीदवार उतारने का ऐलान कर दिया है। असदुद्दीन ओवैसी ने पहले ही बिहार में अपनी पार्टी के उम्मीदवार उतारने के इशारे दे दिए थे, ताहम तब उन्होंने सिर्फ बिहार की किशनगंज सीट पर ही कैंडिडेट उतारने की बात कंफर्म की थी। हिंदू रक्षा दल के मेंबरों ने इंद्रलोक इलाके में नमाज पढ़ रहे कुछ लोगों को लात मारने के इल्जाम में पुलिस एहलकार को बर्खास्त किए जाने के खिलाफ मंगल को दिल्ली पुलिस हेडक्वार्टर के बाहर एहतजाज किया। आपको बता दें कि एहतजाज के दौरान दाएं बाजू की तंजीम के कई मेंबरों ने हनुमान चालीसा का पाठ किया और जय श्री राम के नारे भी लगाए। एसआई मनोज कुमार तोमर ने आठ मार्च को शुमाली दिल्ली के इंद्रलोक में सड़क पर नमाज पढ़ रहे कुछ लोगों को धक्का दिया था और लात मारी थी, जिसे लेकर सैकड़ों मकामी लोगों ने पुलिस के खिलाफ एहतजाज किया था। इसके बाद आरोपी पुलिस एहलकार को बर्खास्त कर दिया गया था। हिंदू रक्षा दल के एक नेता ने कहा, अगर उन्हें सड़कों पर नमाज पढ़ने का हक है तो हमें भी सड़कों पर हनुमान चालीसा का पाठ करने का हक है। हमारी मांग एसआई की काम पर बहाली और उसकी बर्खास्तगी के हुक्म को रद्द करने को लेकर है। कानूनी निजाम के हालात बनाए रखने के लिए पुलिस के साथ नीम सैनिक बलों को तैनात किया गया है। दिल्ली पुलिस ने सड़क पर बैरिकेड लगाकर पुलिस हेडक्वार्टर की ओर जाने वाले रास्ते को एहतजाजियों के लिए बंद कर दिया है। मरकजी हुकूमत ने दिल्ली हाई कोर्ट में मौलाना आजाद एजुकेशन फाउंडेशन को बंद करने के अपने फैसले का बचाव किया है। हुकूमत ने कहा है कि एमएईएफ की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि तालीमी तौर से पिछड़े अकलियतों के लिए पहले से कई स्कीम चल रही हैं। कुछ दिनों पहले हाई कोर्ट ने मरकजी हुकूमत से एमएईएफ को बंद करने को लेकर जवाब तलब किया था। मरकजी हुकूमत की तरफ से बोलते हुए एएसजी चेतन शर्मा ने कहा कि फिलहाल अकलियतों की बेहतरी के लिए खास वजारत है।
इस वजारत के पास स्टाफ और इंफ्रास्ट्रक्चर दोनों हैं। ये वजारत अकलियतों की ज़रूरतों के मुताबिक काम करती है। ऐसे में अकलियतों की तरक्की का काम किसी खास इदारे को देने के पुराने तौर तरीके पर नहीं किया जा सकता। एएसजी ने कहा कि अकलियती वजारत ने अकलियतों के लिए 1600 प्रोजेक्ट शुरू किए हैं। अभी उसमें से 523 प्रोजेक्ट पूरे होने हैं। उन्होंने कहा कि मौलाना आज़ाद एजुकेशन फाउंडेशन को बंद करने का फैसला कानून के मुताबिक लिया गया है। 6 मार्च को कोर्ट ने मरकजी हुकूमत को नोटिस जारी किया था। ये notice doctor Syeda Saidan Hameed, doctor John Dayal और दया सिंह की दरख्वास्त दायर करने के बाद दिया गया था। दरख्वास्त में एम ए ई एफ को बंद करने के सेंट्रल वक्फ काउंसिल की अर्जी पर अकलियती वजारत की तरफ से मोहर लगाने के हुक्म को चुनौती दी गई है। उत्तर प्रदेश के बांदा जेल में बंद मुख्तार अंसारी को वाराणसी की एमपी एमएलए कोर्ट ने आर्म्स एक्ट मामले में उम्र कैद की सजा सुनाई है। अंसारी पर फर्जी दस्तावेजों से हथियार का लाइसेंस लेने का इल्जाम है। आपको बता दें कि ये मामला 36 साल पुराना है। एमपी एमएलए कोर्ट की जज अवनीश गौतम की अदालत ने मुख्तार अंसारी को ये सजा सुनाई है। इस दौरान मुख्तार अंसारी को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पेश किया गया था। इसी अदालत ने 5 जून 2023 को अवधेश राय कत्ल मामले में मुख्तार अंसारी को उम्र कैद की सजा सुनाई थी। मुख्तार को अब तक 7 मामलों में सजा मिल चुकी है और अब 8वें मामले में उनको मुजरिम करार दिया गया है। हापुड़ की एक अदालत ने साल 2018 में हुई मॉब लिंचिंग मामले में 18 मुजरिमों को उम्र कैद की सजा सुनाई है। साल 2018 में हापुड़ के बझेड़ा कला के इलाके में भीड़ ने दो लोगों को गोकशी के इल्जाम में पीट पीट कर अधमरा कर दिया था, जिसके बाद कासिम नाम के एक शख्स की मौत हो गई थी। उम्र कैद के साथ कोर्ट ने सभी पर उनसठ उनसठ हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया है। साल 2018 में गोकशी की झूठी अफवाह के बाद 45 साल के कासिम की भीड़ ने पीट पीट कर कत्ल कर दिया था, जबकि दूसरा शख्स संगीन तौर से जख्मी हो गया था। अदालत ने गांव बझेड़ा खुर्द थाना पिलखुआ के रहने वाले युधिष्ठिर, राकेश, कालू उर्फ कप्तान, सोनू, मांगेराम, रिंकू, हरिओम, मनीष, ललित, करणपाल को ये सजा सुनाई है। कासिम की पोस्टमार्टम रिपोर्ट से पता चला था कि उनकी पसलियां टूट गई थी, पूरे बदन में जख्म के निशान थे, उनके सिर पर भी कई चोटें आई थी। इस मामले के बाद इलाके के हिंदू मुस्लिम बिरादरी के बीच में तनाज़ा फैल गया था। उस वक्त इस मामले को लेकर जमकर सियासत भी हुई थी। मरहूम कासिम के घर वालों ने मुजरिमों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया था। वज़ीर आज़म नरेंद्र modi ने india stacked chips for Viksit Bharat तकरीब में हिस्सा लिया। इस दौरान पीएम modi ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए करीब एक आशारिया पच्चीस लाख करोड़ रुपए की तीन सेमीकंडक्टर सहूलियात का संग बुनियाद रखा। आपको बताते चले, bharat सेमीकंडक्टर चिप्स के मामले में खुद मुख्तार बनने की तैयारी कर रहा है और ये प्लांट गुजरात के धोलेरा, साणंद और असम के मोरीगांव में लगाए जाएंगे। गौर हो, पिछले महीने कैबिनेट ने हिंदुस्तान में तीन सेमीकंडक्टर प्लांट खोलने को मंजूरी दी थी। टाटा ग्रुप की company Tata electronics private limited Gujarat में अपना सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन प्लांट खोलेगी। इसमें इक्यानवे हजार करोड़ रुपए की सरमायाकारी की जाएगी। तकरीब के दौरान पीएम modi ने खिताब करते हुए कहा, आज का ये दिन तारीखी है। आज हम इतिहास भी रच रहे हैं और रोशन मुस्तकबिल की तरफ एक बहुत बड़ा मजबूत कदम भी उठा रही हैं। congress ने लोकसभा इंतखाबात 2024 के लिए अपनी दूसरी फहरिस्त जारी कर दी है। इसमें चार सूबों की 43 सीटों के लिए उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया गया है।
इससे पहले पिछले हफ्ते congress ने उनतालीस उम्मीदवारों की पहली फहरिस्त जारी कर दी थी। पहली लिस्ट में उनतालीस उम्मीदवार थे, जिनमें केरल से वायनाड से rahul gandhi, साथ ही तिरुवनंतपुरम से शशि थरूर का नाम शामिल था। दूसरी लिस्ट के तैंतालीस उम्मीदवारों में से दस आम उम्मीदवार, तेरह ओबीसी उम्मीदवार, दस एससी उम्मीदवार, नौ एसटी उम्मीदवार और एक मुस्लिम उम्मीदवार है। लिस्ट में असम बारह, गुजरात सात, मध्य प्रदेश दस, राजस्थान दस, उत्तराखंड तीन और दमन और दीव से एक, यानी कुल मिलाकर तैंतालीस उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया गया है। ताहम इस दूसरी लिस्ट में पार्टी की मुबैना दिग्गजों के नाम गायब है। दूसरी लिस्ट में अभी भी उत्तर प्रदेश और दिल्ली जैसे अहम सूबों के उम्मीदवार शामिल नहीं हैं। खास बात यह है कि मध्य प्रदेश के साबिक सीएम कमलनाथ के बेटे नकुलनाथ को एक बार फिर से छिंदवाड़ा से पार्टी ने टिकट दिया है। वहीं राजस्थान के साबिक वजीर आला अशोक गहलोत के बेटे वैभव गहलोत को जालौर से congress ने अपना उम्मीदवार बनाया है। इस मौके पर congress जनरल सेक्रेटरी के सी वेणुगोपाल ने कहा, हमने दूसरी लिस्ट जारी कर दी है। कल सीईसी की बैठक की और इसमें असम, मध्य प्रदेश, राजस्थान से लगभग तैंतालीस नामों की लिस्ट को मंजूरी दी है। स्टेट बैंक ऑफ india ने इंतखाबी बॉन्ड मामले में सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दाखिल कर दिया है। आपको बता दें, एसबीआई ने सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दाखिल कर बताया कि एक अप्रैल दो हज़ार उन्नीस से पंद्रह फरवरी दो हज़ार चौबीस के बीच बाईस हज़ार दो सौ सत्रह इंतखाबी बॉन्ड खरीदे गए हैं। बता दें, एसबीआई ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि हुक्म के मुताबिक इलेक्शन कमीशन को इंतखाबी बॉन्ड के चंदे की मालूमात फराहम करवा दी है। एक अप्रैल दो हज़ार उन्नीस से पंद्रह फरवरी दो हज़ार चौबीस के बीच बाईस हज़ार दो सौ सत्रह इंतखाबी बॉन्ड बिके, जिसमें से बाईस हज़ार तीस कैश करवाए गए। बारह अप्रैल दो हज़ार उन्नीस से पंद्रह फरवरी दो हज़ार चौबीस तक कुल अठारह हज़ार आठ सौ इकहत्तर इंतखाबी बॉन्ड खरीदे गए हैं और बीस हज़ार चार सौ इक्कीस को कैश करवाया गया। वहीं एक अप्रैल दो हज़ार उन्नीस और ग्यारह अप्रैल दो हज़ार उन्नीस के बीच कुल तीन हज़ार तीन सौ छियालीस इंतखाबी बॉन्ड खरीदे गए और उनमें से एक हज़ार छह सौ नौ को कैश करवाया गया। इसके अलावा एसबीआई ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि चौदह अप्रैल दो हज़ार उन्नीस और पंद्रह फरवरी दो हज़ार चौबीस के बीच खरीदे और कैश करवाए गए इंतखाबी बॉन्ड के सिलसिले में इलेक्शन कमीशन को डेटा फराहम कराया गया है। साथ ही इंतखाबी बॉन्ड की खरीद की तारीख, खरीदारों के नाम और उनके डिनोमिनेशन की तफसील भी ईसी को दे दी गई है। आपको बताते चले, सुप्रीम कोर्ट ने एसबीआई को फटकार लगाते हुए इलेक्शन कमीशन को बारह मार्च तक इंतखाबी बॉन्ड से मुतालिक मालूमात फराहम कराने को कहा था। सीजेआई ने एसबीआई से कहा था कि छब्बीस दिन में आपने क्या किया, ये बेहद संजीदा मामला है। हरियाणा के नए वजीर आला नायब सिंह सैनी ने असेंबली में बहुमत हासिल कर लिया है। नायब हुकूमत को बहुमत के लिए छियालीस एमएलए का साथ चाहिए था, लेकिन उनको अड़तालीस का साथ मिला। सूबे के असेंबली में नब्बे सीटें हैं। bjp के इकतालीस एमएलए के अलावा सात इंडिपेंडेंट एमएलए भी पार्टी का साथ दे रही हैं। बहुमत साबित करने के बाद सैनी ने कहा कि मैं एक मामूली खानदान से आता हूं, मेरे खानदान में कोई भी रियासत में नहीं है, मैं सिर्फ bjp का एक छोटा अहलकार हूं और मुझे आज इतना बड़ा मौका दिया गया है। मेरे जैसा अहलकार सिर्फ bjp में ही इतने बड़े ओहदे पर पहुंच सकता है। बता दें कि हरियाणा की सैनी हुकूमत ने बुध को सदन में एतमाद का वोट पेश किया। इस दौरान जेजेपी के सभी दस एमएलए सदन से बाहर रहे। ताहम जेजेपी के पांच एमएलए सदन में पहुंचे थे, लेकिन थोड़ी देर बाद वो सदन से बाहर निकल गए। नाज़रीन, मुल्क की बात में आज के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, आदाब।